Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Simple suit drafting। हम सिंपल सूट की ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी सीखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर हमें सूट में क्या मेज़रमेंट चाहिए वो हम यहाँ पर लिख लेंगे। जैसे यहाँ पर सबसे पहले हम सूट की लंबाई, हमारे सूट की लंबाई कितनी चाहिए हमें, तो यहाँ सूट की लंबाई मैंने यहाँ ली है thirty eight inch. Shoulder, shoulder जो हमारी बॉडी से हमें शोल्डर मिलेगा उसका आधा भाग यानी कि सेवन इंच। गला है हमारा यहाँ पर टू पॉइंट फाइव इंच और उसकी गले गले की चौड़ाई जो हमारी विद रहेगी वो टू पॉइंट फाइव इंच और गले की लंबाई रहेगी सिक्स इंच चार। इसके बाद हमारा आ जाता है आर्म होल। आर्म होल हमारा यहाँ है सिक्स इंच। इसके बाद हमारा चेस्ट, चेस्ट हमारा यहाँ है थर्टी फोर इंच। कमर हमारी यहाँ है थर्टी इंच और हिप हमारा यहाँ है थर्टी एट इंच। और दामन जो हमारा नीचे दामन बॉटम रहेगा वो उसकी चौड़ाई है नाइन इंच। यहाँ सबसे पहले हम ड्राफ्टिंग पर समझ लेते हैं किस तरह से आपको निशान लगाना है और अपने जो भी आपके मेज़रमेंट है उसको कपड़े पर आप किस तरह से किस तरह से निशान लगाना है और कितना मार्जिन यहाँ रखेंगे। तो सबसे पहले देखिए यहाँ हम कपड़े को चार भाग में फोल्ड कर लेंगे। इस तरह से हमने कपड़े को चार भाग में फोल्ड किया। ये हमारा एक साइड हो गया बंद भाग और ये साइड हमारी है खुली भाग। अब सबसे पहले हम कपड़े की लंबाई पर, हमें जितनी Kurti की लंबाई चाहिए उसकी लंबाई पर निशान लगा लेंगे। तो Kurti की लंबाई पर निशान लगाने के लिए हमें हमारी जितनी लंबाई रेडी चाहिए उसमें हम टू इंच मार्जिन का प्लस करेंगे। जैसे हमारे यहाँ सूट की जो लंबाई है वो अड़तीस इंच है तो हम यहाँ इसमें दो इंच प्लस कर लेंगे। तो हम यहाँ जो लंबाई पर निशान लगाएंगे वो चालीस इंच का लगाएंगे। इसके बाद आ जाता है हमारा शोल्डर। तो ये बंद भाग की तरफ से हम इस तरह चौड़ाई में शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो शोल्डर जो हमें बॉडी मेजरमेंट से जो हमारा शोल्डर प्राप्त होता है उसका आधा भाग, जैसे हमारा शोल्डर चौदह इंच आया है तो हमारा शोल्डर का निशान यहाँ लगेगा सात इंच पर। मतलब इसके बाद हमारा आ जाता है आर्म होल। Kurti में आर्म होल का जो निशान लगाने का सबसे अच्छा तरीका है, आपने जितना आपका शोल्डर लिया है, जैसे हमने यहाँ पर अभी लगाया सात इंच का निशान, तो जितना आपने शोल्डर लिया है उसमें हम आधा इंच प्लस कर देंगे। तो यहाँ हम आधा इंच प्लस करेंगे तो यहाँ साढ़े सात इंच का हमारा आर्म होल लगेगा। हमने शोल्डर सात इंच लगाया तो आर्म होल हमारा लगेगा साढ़े सात इंच पर। इस तरह सीधे लंबाई में हम आर्म होल का निशान लगा देंगे। आर्म होल का निशान लगाने के बाद सबसे पहले हम लगाएंगे चेस्ट का निशान।
अब चेस्ट के निशान के लिए हमारा जो चेस्ट की चौड़ाई है उसका चौथा भाग, जैसे हमारा चेस्ट चौंतीस इंच का है तो चौंतीस को हम फोर से डिवाइड करेंगे, चार से उसमें भाग देंगे तो हमारा आ जाता है एट पॉइंट फाइव, साढ़े आठ इंच। साढ़े आठ इंच में हम दो इंच मार्जिन का प्लस करेंगे, यहाँ दो इंच हम सिलाई मार्जिन का प्लस करेंगे तो जो हम चेस्ट का निशान लगाएंगे वो साढ़े दस इंच पर लगाएंगे। इस तरह से ये चौड़ाई हम साढ़े दस इंच पर चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से आर्म होल के नीचे हमें यहाँ पर चेस्ट का निशान लगा लेना है। ये हमारा चेस्ट का निशान है। अब हमारी आ जाती है कमर। इस तरह शोल्डर से चौदह इंच की लंबाई पर हम कमर का निशान लगाते हैं। आप एक बार अपनी बॉडी मेजरमेंट से शोल्डर से लेकर कमर तक नाप लीजिए और जहां आपका निशान आता है कमर का वहां आप कमर का निशान लगाएंगे। तो अधिकतर ये निशान चौदह या तेरह इंच पे आता है, तो हम यहाँ चौदह इंच पर कमर का निशान लगाएंगे। अब कमर का निशान लगाने के लिए भी हमारा जो कमर का मेज़रमेंट है उसका चौथा भाग, कमर का चौथा भाग, जैसे हमारी कमर यहाँ है तीस इंच तो इसका चौथा भाग हो गया साढ़े सात इंच, तो हम इसमें दो इंच प्लस करेंगे, दो इंच हम सिलाई मार्जिन का इसमें प्लस करेंगे। तो यहाँ हमने कमर का निशान लगाना है जो साढ़े नौ इंच पर लगेगा। हमारे यहाँ कमर का निशान मार्जिन सहित साढ़े नौ इंच पर लगेगा। ये हमारा कमर का निशान, इसे भी हम इस तरह से सीधा कर लेंगे और ये हमारा चेस्ट का निशान। तो देखिए इस तरह शोल्डर पर हमें नाप लेना है और जहाँ हमें चाक रखना है वहाँ पर हम निशान लगा देंगे। तो मैं यहाँ लगा रही हूँ अट्ठारह या उन्नीस इंच पर हम चाक का निशान लगा देंगे। इसके बाद हम चौड़ाई में लगाएंगे यहाँ हिप का चौथा भाग प्लस उसमें टू इंच मार्जिन करेंगे। तो हमारा यहाँ हिप का हिप है थर्टी एट इंच, तो इसका चौथा भाग आ जाएगा नौ इंच और इसमें हम दो इंच प्लस कर देंगे। तो यहाँ ग्यारह इंच पर हम हिप का निशान लगाएंगे। आप आपका बॉडी मेज़रमेंट कोई भी हो, किसी भी नाप का हो, आपको इसी तरह से उसको चार से डिवाइड कर कर और इसमें दो इंच मार्जिन का, सिलाई मार्जिन का हमें रखना है। इसी तरह से आप वहाँ पर निशान लगाएं। अब हमारा आ जाता है दामन की चौड़ाई। दामन की चौड़ाई भी हमें जितना हमारा नीचे का बॉटम चौड़ा रखना है उतना हम ले लेंगे और उसके अंदर दो इंच प्लस कर देंगे। जिससे हमारे यहाँ दामन की चौड़ाई है नौ इंच, तो हम यहाँ नौ इंच में दो इंच प्लस कर देंगे मार्जिन का, ताकि हम जब चाक बनाएंगे तो उसके अंदर कपड़ा भी उठेगा। तो यहाँ दामन की चौड़ाई में हम दो इंच प्लस कर कर निशान लगा देंगे। इस तरह से हमें सीधा निशान लगाना, जो हमने चाक का निशान लगाया है उससे सीधा हम यहाँ पर ऐसे, हाँ, इसके बाद हम आर्म होल की गोलाई देंगे। आर्म होल की गोलाई हमें यहाँ पर डेढ़ इंच पर हम यहाँ पर आर्म होल की गोलाई देंगे। अगर आपका चेस्ट साइज कम है, थर्टी या ट्वेंटी एट है, तो आप यहाँ आर्म होल की गोलाई एक इंच भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ आर्म होल की गोलाई डेढ़ इंच रखी है। हमें गले की चौड़ाई, हमें गले की जो विड्थ है, चौड़ाई है, वो ढाई या तीन इंच रखना है, उससे ज़्यादा हम नहीं रखेंगे। इसके बाद गले की लंबाई हम आप आपके अनुसार रखिए। आगे के गले की लंबाई छः या साढ़े इंच ही, साढ़े छः इंच ही होती है। आप यहाँ इसकी थ्योरी भी नोट कर लीजिए। तो सबसे पहला पहला पॉइंट है, सबसे पहले हम कपड़े को चार भाग में फोल्ड करेंगे। हम कपड़े को चार भाग में फोल्ड करना है। इसके पश्चात हम Kurti की लंबाई पर निशान लगाएंगे मार्जिन सहित। हमें Kurti की लंबाई पर मार्जिन सहित निशान लगाना है। जैसे हमारी Kurti तीस इंच की है लंबाई उसकी, तो हम बत्तीस इंच पर निशान लगाएंगे, दो इंच का हम मार्जिन रखेंगे। इसके बाद हम बंद भाग की तरफ से शोल्डर का निशान लगाएंगे। अब शोल्डर में जो जो शोल्डर का हमने निशान लगाया, बंद भाग की तरफ हम शोल्डर का निशान लगा लेंगे। अब शोल्डर का जो निशान है उसमें हम ढाई इंच, टू पॉइंट फाइव इंच के गले की चौड़ाई का निशान लगा लेंगे। इसके बाद गले की लंबाई हमें अपने अनुसार रखनी है और शोल्डर की लंबाई से हम आर्म होल का निशान लगा लेंगे। इसके बाद खुले भाग की तरफ से हम चेस्ट, हिप व कमर का निशान लगा लेंगे और तीनों को मिला देंगे। इस तरह से देखिए, हमने यहाँ पर निशान लगाया है, चेस्ट का निशान लगाया है, इसके बाद हमने यहाँ कमर का निशान लगाया है और ये हमारा हिप का निशान है। और इस तरह हम यहाँ से निशान से इनको मिला देंगे। देखिए हम यहाँ इसके बाद हम डेढ़ इंच की आर्म होल की गोलाई देंगे। देखिए हमारी जो आर्म होल की गोलाई है, यहाँ हम डेढ़ इंच के आर्म होल की गोलाई देंगे। अब हमें अपने निशान से Kurti की कटिंग कर, मैंने यहाँ आपको सूट की ड्राफ्टिंग और उसकी थ्योरी बता दी है। अब मैं इसे आपको एक पेपर कटिंग पर कट करके बता देती हूँ कि हमें सूट जो सिंपल Kurti है उसके निशान कैसे लगाने हैं और कैसे उसे कपड़े पर कट करना है। सिंपल kurticutting का वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड भी किया है, अगर आप देखना चाहें तो आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए मैं आपको पेपर पर इसकी कटिंग करके दिखाती हूँ। देखिए हमें इस तरह से कपड़े को चार भाग में फोल्ड कर लेना है। इस तरह से हम कपड़े को चार भाग में फोल्ड कर लेंगे। अब हम हमारी जो बंद भाग है, ये हमारी बंद भाग है, ये हमारी खुली भाग है। सबसे पहले हमें लंबाई पर निशान लगाना है। हमारे जितनी हमें Kurti की लंबाई लेनी है उसमें टू इंच प्लस मार्जिन कर कर इस तरह से लंबाई पर निशान लगा लेना है। हमें इतनी इस तरह से हमारे कपड़े पर लंबाई पर निशान लगा लेना है। इसके बाद हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो हमने यहाँ लंबाई पर आर्म होल का निशान लगा लिया। आर्म होल के निशान लगाने के बाद हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो हमारा चेस्ट यहाँ जैसे चौंतीस इंच है, तो चौंतीस इंच में हम दो का चौथा भाग, चौंतीस इंच का चौथा भाग प्लस दो इंच मार्जिन, तो हम यहाँ पर चेस्ट की जो चौड़ाई पर निशान लगाएंगे वो साढ़े दस इंच पर निशान लगाएंगे। इस तरह हमने साढ़े दस इंच पर निशान लगाना है। इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। ये हमारा चेस्ट का निशान हो गया। इसके बाद हम लगाएंगे शोल्डर से चौदह इंच की लंबाई पर इस तरह यहाँ नीचे शोल्डर से चौदह इंच की या तेरह इंच की लंबाई पर यहाँ हम लगाएंगे कमर का निशान। अब कमर का निशान भी हमें कमर के निशान का चौथा भाग, जैसे हमारी कमर यहाँ थर्टी इंच थी तो इसका चौथा भाग आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव इंच और प्लस टू इंच इसमें हम मार्जिन करेंगे तो नाइन पॉइंट फाइव इंच पर हम यहाँ पर कमर का निशान लगा देते हैं। ये इस तरह से हम कमर का निशान लगाएंगे और इस निशान को भी हम सीधा कर देंगे। ये हमारा चेस्ट हो गया और ये हमारा कमर का निशान। अब इसके बाद हम ऊपर से जो हमारा शोल्डर है, शोल्डर के यहाँ से अठारह इंच पर चाक का निशान लगाएंगे। देखिए ये हमारा चाक का निशान है। इस तरह से हम यहाँ पर हिप का निशान लगाएंगे। कमर के बाद अब हमारा हिप का निशान लगेगा। तो हिप के लिए हमारा हिप का चौथा हिस्सा प्लस टू इंच। तो देखिए हमारा यहाँ हिप का चौथा भाग है nine inch plus two inch, तो हम ग्यारह इंच पर हिप का निशान लगाएंगे। ये ग्यारह इंच पर मैंने यहाँ पर हिप का निशान लगा दिया और इस निशान को भी हम इस तरह से सीधा कर लेंगे। देखिए अब हमने मार्जिन सहित यहाँ पर निशान लगाया है, तो हम इस तरह से हमारे निशान को मिला लेंगे। ये हिप से कमर के निशान को मिलाकर जहाँ हमने निशान लगाया है वैसे ही हमको इसे मिला लेना है। इसके बाद हमारी ये बॉटम की चौड़ाई, हमें जितनी बॉटम की चौड़ाई चाहिए उसमें हम टू इंच प्लस कर कर इस बॉटम की चौड़ाई पर निशान लगा लेंगे और इस तरह से यहाँ हिप के हिस्से को सीधा कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर आर्म होल में इस तरह से गोलाई दे देंगे। डेढ़ इंच की गोलाई हमें आर्म होल में देनी है। आर्म होल की गोलाई देने के बाद हम यहाँ पर गले का निशान लगाएंगे। तो गले के निशान के लिए हमें जो चौड़ाई रखना है वो ढाई या तीन इंच रखेंगे और लंबाई हम गले की अपने अनुसार रखेंगे, हमें कितनी लंबाई चाहिए गले की, और इस तरह से हम निशान लगा देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर निशान लगा दिए हैं। इसके बाद हम जैसे हमने निशान लगाए हैं वैसे ही हमें कट कर लेना है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर मैं यहाँ इस तरह से हम गले की जैसे हमने निशान लगाए हैं वैसे ही इसको कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमने कट कर लिया है। और भी इसी तरह आपके मेज़रमेंट के अनुसार आप निशान लगाएंगे और कपड़े को कट कर लेंगे।
I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.